नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका STENO GURUJI यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज की वीडियो हम लोग प्रैक्टिस करने वाले प्रीवियस ईयर डिक्टेशन के यहाँ पे अभ्यास करेंगे। ये मैटर दोस्तों आपके पार्लियामेंट रिपोर्टर में बोला गया था, ठीक है। तो PDF इसका आपको मैं टेलीग्राम पर मिल जाएगा, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन रखना। नब्बे शब्द प्रति मिनट की स्पीड से होगा, ठीक है, जिसमें आपका पंक्चुएशन भी शामिल किया जाएगा। तो आपको डिक्टेशन सुनना है और सीधे लिखना है, मन में नहीं दोहराना है। लिखने के बाद उसको रीडिंग करना है, उसके बाद ट्रांसक्राइब करना है। ट्रांसक्राइब करके PDF से मिला के बताना जरूर कि कितनी मिस्टेक आ रही है, कितनी आपकी तैयारी हो रखी है। और डिक्टेशन लिखने के बाद अपना बहुमूल्य सुझाव में कमेंट बॉक्स में जरूर देना, ताकि आने वाले वीडियो में हम और बेहतर कर पाएँ। तो ज़्यादा समय न लेते हुए चलिए
सेकेंड स्टार्ट। महोदय, केंद्र सरकार ने पहली बार यह साहस भरा कदम उठाने का निश्चय किया है कि रेलवे लाइन को उखाड़ने या तोड़फोड़ करने वालों को मृत्युदंड दिया जाए। दुनिया के सभी देशों में राजद्रोहियों को, चाहे वे जासूस हों या तोड़फोड़ करने वाले हों, इस तरह के कठोर दंड दिए जाने की व्यवस्था है। सरकार ने इस आशा से लोगों में सार्वजनिक संपत्ति की रक्षा करने की भावना लाने के लिए इस तरह की कानूनी व्यवस्था से बचने की कोशिश की है। एक कारण यह भी रहा है कि मृत्युदंड समाप्त करने के बारे में जैसी जनता की भावना है, केंद्र सरकार ने उसका भी आदर करना उचित नहीं समझा है। यही वजह थी कि सात साल पूर्व जब भारतीय रेलवे कानून में संशोधन किया गया, तब तीन से सात साल तक की कठोर कैद की ही व्यवस्था की गई थी। लेकिन इतने दिनों तक संशोधन कानून पर अमल करने के बाद सरकार को बाध्य होना पड़ा कि वह तोड़फोड़ करने पर उतारू तत्वों के खिलाफ कठोर कार्यवाही करे। सीमाओं की रक्षा करने वाले जवानों को ले जाने वाली ट्रेनों में भी तोड़फोड़ की घटनाएं होने के बाद तो सरकार के लिए और भी आवश्यक हो गया है कि वह इस दिशा में शीघ्र कदम उठाए।
रेल दुर्घटनाओं के संबंध में समिति ने जो रिपोर्ट दी है, आज आवश्यकता इस बात की है कि सरकार उसकी बातों को सामने रखे। रिपोर्ट में कहा गया है कि पुलिस और गृह मंत्रालय रेल दुर्घटनाओं को रोकने के लिए अपना दायित्व निभाने से कतराते हैं। रेलवे जांच के बाद जिन दुर्घटनाओं के लिए तोड़फोड़ करने वालों को जिम्मेदार ठहराया जाता है, उसमें पुलिस अपनी असहमति प्रकट करती है। जहां दुर्घटना तोड़फोड़ के कारण हुई, वहां ऐसे लोगों को गिरफ्तार करने में ढिलाई बरतती है। समिति ने कहा है कि पुलिस ने ऐसी कुछ घटनाओं की जांच पड़ताल की है और इसमें शामिल लोगों का पता लगाने में सफल रही है। महोदय, अभी दो दिन पूर्व राज्यसभा में सदस्यों ने इस बात के लिए सरकार को दोषी ठहराया था कि वह महिलाओं की रक्षा के काम में असफल रही है। हो सकता है कि इस आरोप के पीछे कुछ सदस्यों का राजनीतिक उद्देश्य हो, किंतु इससे आरोप की सत्यता खंडित नहीं होती है अथवा उसकी उपेक्षा नहीं की जा सकती है। राज्य मंत्री ने इस आरोप के जवाब में यह जरूर कहा है कि महिलाओं को अत्याचारों से बचाने के लिए सरकार कदम उठा रही है। जहां कहीं से अत्याचार की शिकायत आती है, वहां अपराधियों को दंडित किया जाता है। सरकार इस संबंध में कितनी जागरूक है, इसके लिए उन्होंने प्रदेश की सरकार का यह उदाहरण पेश किया है कि उसने अपने यहाँ यह आदेश जारी कर दिया है कि महिलाओं की सुरक्षा के लिए जिलाधिकारी जिम्मेदार ठहराए जाएंगे।
यह सब सही है कि केंद्र सरकार ने अन्य राज्यों की सरकारों से इस सिलसिले में आवश्यक संपर्क रखा है, किंतु यह साफ है कि हरिजन वंचितों के संरक्षण का काम पूरी सावधानी और जागरूकता से नहीं हो रहा है। केवल कुछ घटनाएं ही इसका उदाहरण नहीं है। स्वयं राज्य मंत्री ने इस प्रसंग में जो वक्तव्य राज्यसभा में रखा है उससे भी इसकी पुष्टि होती है। वक्तव्य में कहा गया है कि अब तक महिलाओं पर अत्याचार की भिन्न राज्यों में कई हजार घटनाएं घट चुकी हैं। आदिवासियों पर जो अत्याचार हुए हैं उसकी घटनाएं उनमें शामिल नहीं हैं। वक्तव्य में यह भी बताया गया है कि सरकार ने इन मामलों के सिलसिले में क्या-क्या कदम उठाए हैं, लेकिन यह सब बताने का तब तक कोई फायदा नहीं है जब तक यह सिद्ध नहीं हो जाता है कि महिलाओं पर अत्याचार की घटनाएं कम नहीं हो रही हैं। ऐसे बहुत से मामले हैं जिनमें कोई कानूनी कार्यवाही नहीं की जा सकी है। ऐसी सूरत में कार्यवाही संबंधी प्रशासनिक जागरूकता में कैसे विश्वास किया जा सकता है? महोदय, समस्या तो गन्ने की बढ़ती हुई पैदावार से संबंध रखती है। मैं यह जानना चाहता हूं कि अगर आपने क्षेत्रफल कम कर दिया है और क्षेत्रफल को बढ़ने से रोक दिया है तो उस सूरत में किसान ने पैदावार के अच्छे साधन अपनाकर जितनी जमीन में वह गन्ना पैदा करता है उसमें ही अधिक गन्ना पैदा कर दिया तो क्या देश के सामने समस्या खड़ी नहीं होगी? मेरा निवेदन है कि यह सवाल घनी खेती का और विस्तार की खेती का नहीं है। सवाल यह है कि जितना गन्ना चीनी में लग सकता है आज वह उस सीमा तक पहुंच गया है। अब हमें विचार करना चाहिए कि क्या चीनी की खपत बढ़ाने के लिए कोई कदम उठाया जा सकता है। जब हम इस सवाल पर विचार करते हैं तो हमें देखना होगा कि हमारे देश में चीनी खाने वाले व्यक्तियों की संख्या कितनी है। इस पर हमें थोड़ा सा विचार करना चाहिए कि कितने लोग चीनी खाते हैं और क्या उनकी तादाद बढ़ नहीं सकती है। गांव में जाकर हम देखें तो बहुत से लोगों को चीनी खाने के लिए नहीं मिलती है। वे चीनी खाना भी चाहते हैं, मगर चीनी के दाम इतने अधिक हैं कि उन दामों पर गांव वाले चीनी नहीं खरीद सकते हैं। अभी चीनी पर से कंट्रोल हटा है और चीनी के दाम भी कुछ कम हुए हैं। इसके फलस्वरूप चीनी की खपत बढ़ी है। मेरा निवेदन है कि अगर गर्मी के समय में विवाह शादियों का जब मौका था तब यह कंट्रोल हटा दिया जाता तो चीनी की खपत और भी बढ़ सकती थी। समाप्त।
दोस्तों आप लोग इसको प्रैक्टिस करिएगा, सभी लोग मैटर को प्रैक्टिस करेंगे, पहले डिक्टेशन लिखेंगे, उसके बाद उसको रीडिंग करेंगे, उसके बाद मैटर को ट्रांसक्राइब करेंगे। PDF इसका टेलीग्राम पर भी मिल जाएगा, ठीक है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना। और मैटर ट्रांसक्राइब करते समय आपको चांद की मात्रा कहीं नहीं लगाना है, अंक की मात्रा लगाए, ये भी आपका जो है पार्लियामेंट में बोला गया मैटर है, ठीक है। तो आप इसको देख सकते हैं, सेम वही PDF है, ठीक है, जो कमीशन से आता है। तो आप इसको देख सकते हैं, इस हिसाब से आप अपनी वर्तनी को भी शुद्ध कर सकते हैं। पंचुएशन लेके 90 शब्द प्रति मिनट की स्पीड से, ठीक है। टोटल शब्द काउंट करेंगे तो 900 नहीं होगा, 900 में कुछ कम होगा, क्योंकि यहाँ पे पंचुएशन और जो आपका पैरा चेंज होता है वहाँ पे भी टाइम लगता है, तो वो, वो टाइम भी काउंट किया जाता है, इसलिए 90 की स्पीड में आती है।
उम्मीद है कि दोस्तों वीडियो आपको पसंद आया होगा, तो वीडियो को लाइक कर देना और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन करना। और दोस्तों अगर आप daily_dictation चाहते हैं तो आप चाहें तो चैनल का मेंबरशिप ले सकते हैं या हमारे पेड ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए आप हमें मेल कर सकते हैं, हमारी मेल आईडी है studyforstenographer@gmail.com। अपना बहुमूल्य सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में जरूर देना। वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।